नमस्कार, About India Channel में मैं anil keshri आपका स्वागत करता हूं। About India Channel का वास्तविक उद्देश्य भारत की संस्कृति, भारत की विरासत और भारत के तमाम जो है वह पर्व त्यौहार आदि से आज की युवा पीढ़ी को परिचय कराना है। इस सांस्कृतिक विरासत के अंतर्गत हम लोग कई श्रृंखलाओं को लेकर आए हैं और इसमें हम लोग एक परंपरा है भारत में जिसके वैज्ञानिक और तार्किक महत्व को जानने का प्रयास करेंगे। वैज्ञानिक और तार्किक महत्व, क्योंकि आज के समय में किसी भी चीज़ का मूल्यांकन अगर वैज्ञानिक और तार्किक आधार पर ना हो तो युवा पीढ़ी उसको स्वीकार करने को तैयार नहीं है। तो हम लोगों ने देखा है कि भारत के सनातनी परंपराओं में bargad ke ped की पूजा की जाती है, आ, या फिर कुछ पूजा जब होती है तो पूजा के में बरगद के पत्तों का इस्तेमाल किया जाता है, यानी बरगद को कहीं ना कहीं जो है वो विशेष महत्व दिया जाता है। यहाँ तक कि भारत के मिथिलांचल क्षेत्र में एक व्रत होता है जिसे हम वट सावित्री व्रत कहते हैं, जिसमें बरगद के पेड़ की ही पूजा की जाती है, यानी पति के लंबी आयु के से संबंधित है ये। इन्हीं सब संदर्भों में हम लोग ये जानने का प्रयास करेंगे कि bargad ke ped का सनातनी परंपरा में जो महत्व है, क्या वास्तव में उसका विज्ञान और तर्क कुछ है। तो आइए जो है वह हम लोग जानने का प्रयास करते हैं। तो देखिए, बरगद का पेड़ जो है या उसके पत्ते की भी पूजा की जाती है, साथ साथ जो है वह उसके लंबे और स्थिर जीवन के लिए का प्रतीक जो है वह माना जाता है बरगद का पेड़। जैसे अगर भारत की बात की जाए तो भारत में कलकत्ता के बॉटनिकल गार्डन में एक बरगद का पेड़ है जिसकी आयु जो है वह 250 वर्ष पुरानी है, यानी आज से 250 वर्ष पुरानी है। तो इसका मतलब है सामान्य रूप से ना तो जो है वह किसी इंसान की इतनी आयु होती है, ना ही जो है वह किसी वृक्ष की आयु होती है, लेकिन बरगद का पेड़ है जो 250 वर्ष पुराना है, जो प्रमाणित है। हालांकि माना यह जाता है कि bargad ke ped की आयु लगभग 300 साल या उससे अधिक भी जो है वह होती है। कई जो है वो बरगद के पेड़ हमें मिले हैं जो 400 साल के पुराने हैं, खास करके अमेरिका वगैरह में भी जो है वो कुछ ऐसे प्राप्त हुए हैं, अफ्रीका में प्राप्त हुए हैं। इसके बाद जो है वह यही कारण है कि भारत में एक कहावत जो है वह होती है, जैसे जो है वह आ, कोई अगर पुराना व्यक्ति है और कोई मोहल्ले में पुराने बहुत दिनों से जो है वह रह रहा है तो उसे जो है वह उसकी तुलना की जाती है कि वो बरगद का पेड़ है। अब भारत की सनातनी परंपरा में एक अक्षय वट की भी संकल्पना है और अक्षय वट जो है वह के रूप में भी अक्षय यानी कि जिसका क्षय ना होता हो, वट यानी वृक्ष जिसका क्षय ना होता हो, तो इसका क्षय नहीं होता है क्यों? क्योंकि बहुत लंबे समय तक स्थिर रहता है, इसलिए इसकी तुलना अक्षय वट से भी की जाती है।
धार्मिक मान्यता अगर देखी जाए तो धार्मिक मान्यता के अनुसार बरगद के पेड़ पर, बरगद के पेड़ पर भगवान ब्रह्मा, भगवान जो है वह हरि यानी विष्णु और भगवान जो है वह शिव, इन तीनों का जो है वह रूप विराजमान है और इसी वजह से इसका धार्मिक महत्व बढ़ जाता है और इसी वजह से इसकी उपासना की जाती है। और ऐसा इसलिए है क्योंकि निश्चित तौर पर जब हम किसी ईश्वर के प्रतिरूप को वहाँ देखते हैं तो उसके उसके महत्व को ज़्यादा समझते हैं। किसी भी ईश्वर के इस तो बरगद के पेड़ में हमने जो है वह क्या देखा है कि वहाँ ईश्वर का प्रतिरूप है, इसलिए जो है वह हमने उसे के महत्व को ज़्यादा समझा है। ये इसके अलावा धार्मिक मान्यताओं के अंतर्गत भगवान श्री कृष्ण का विश्राम स्थल भी माना जाता है, क्योंकि भगवान श्री कृष्ण अक्सर बरगद के पेड़ के नीचे विश्राम जो है वह करने के लिए जाया करते थे और ऐसा जो है वह मथुरा वृंदावन के अंतर्गत में भी और ऐसा द्वारिका में भी देखा गया था। अब आते हैं हम लोग, देखिए इसके वैज्ञानिक जो है वह क्यों इसका वैज्ञानिक पक्ष है और इसी कारण जो है शायद इसके धार्मिक महत्ता इतनी ज़्यादा जो है वह दी गई है। तो हम लोगों ने इसको पहले पर्यावरण से जोड़ने का प्रयास करते हैं हम लोग। तो देखिए सबसे पहला है कि भूमिगत जल को रिचार्ज करने में, देखिए बरगद के पेड़ की जो जड़ें होती हैं वो बहुत फैली होती हैं और बहुत बड़ी संख्या में होती हैं। इसकी वजह से क्या होता है कि जो सॉइल की पोरोसिटी है यानी रंध्रता वह काफ़ी बढ़ जाती है और इस रंध्रता के बढ़ने के कारण जो है वह वहाँ से ग्राउंड वाटर काफ़ी रिचार्ज होता है और जितना ज़्यादा ग्राउंड वाटर रिचार्ज होगा तो वह भूमिगत जल का भाग बनेगा तो सतह पर जल कम हो जाएंगे और सतह पर जल कम हो जाएंगे तो इसलिए जो है वो वहाँ पर बाढ़ नियंत्रण जो है वह हो जाएगा। कहावत है ग्रामीण क्षेत्रों में कई जो है वह जो बाढ़ग्रस्त क्षेत्र हैं उनमें कहावत है कि बरगद के पेड़ लगाओ उससे जो है वह बाढ़ जो है वह नहीं आएगा। लेकिन हमें यह मालूम नहीं है आज की युवा पीढ़ी को क्या कि क्यों क्यों ऐसा होता है और उसके पीछे का तर्क यही है कि उसकी जड़ों से भूमिगत जल रिचार्ज हो जाते हैं जिससे जो है वह सतह पर जल कम हो जाता है, सरफेस वाटर रिड्यूस हो जाता है। देन जो है वह ऑक्सीजन उत्पादन में सामान्य रूप से देखिए पीपल का पेड़ और बरगद का पेड़ यह जो है वह अधिक मात्रा में ऑक्सीजन उत्पादन करता है। अधिक मात्रा का मतलब है जितना आकार जो है वह का वृक्ष जो है वह कोई अन्य है, जैसे मान ले हम लोग की एक आम का पेड़ है तो उसी आकार का अगर बरगद का पेड़ है तो वह कम से कम 20 से 30 प्रतिशत अधिक ऑक्सीजन जो है वह देता है। तो इसका मतलब है कि अधिक मात्रा में ऑक्सीजन, और ऑक्सीजन प्राणवायु है, इसलिए जो है वह ऑक्सीजन की मात्रा अगर बढ़ा रहा है तो वह जो है उस, उसकी महत्ता होनी चाहिए, तो यह महत्ता है। इसके बाद अधिक मात्रा में कार्बन सिंक, देखिए आजकल हम लोग देख रहे हैं कि भूमंडलीय तापन जो है वह बढ़ रहे हैं और भूमंडलीय तापन बढ़ने का सबसे प्रधान कारण यह है कि कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ती चली जा रही है और इस कार्बन डाइऑक्साइड की बढ़ती मात्रा को अगर जो है वह हमें रोकना है तो उसके लिए कार्बन सिंक जो अधिक करने वाले यानी कार्बन का अवशोषण करने वाले जो वृक्ष हैं उनको लगाने की आवश्यकता है। तो उसमें एक bargad ka ped भी है जो कार्बन का अवशोषण करता है, कार्बन सिंक करता है। तो ये एक, इसके अलावा तापमान का नियंत्रण, जब कार्बन की मात्रा जो है वह कम हो जाएगी तो स्वाभाविक है कि वायुमंडल में तापमान कम हो जाएंगे, तो यह भूमंडलीय तापन को रोकने में मदद कर सकता है। देखिए ये bargad ka ped है, इस बरगद के पेड़ से जो है वह आप देख सकते हैं कि ये सारी जड़ें हैं और इन जड़ों से जब ही हम लोग अनुमान कर सकते हैं कि इसके कितनी बड़ी मात्रा में ग्राउंड वाटर रिचार्ज करता होगा। इसके अलावा जो है वह देखिए कि ये bargad ka ped है, इस बरगद के पेड़ की विशालता, इसकी विशालता जो है वह से हम लोग अनुमान कर सकते हैं कि यह इसमें पत्तों की संख्या ज़्यादा है और पत्ते ही प्रकाश संश्लेषण यानी फोटोसिंथेसिस का काम करते हैं। तो इसी से पता चल सकता है कि यह कितनी मात्रा में कार्बन डाइऑक्साइड में से कार्बन का अवशोषण करता होगा। तो कार्बन का अगर जो है वो अवशोषण यहाँ कर रहा है तो ऑक्सीजन को मुक्त कर रहा है, इसलिए अधिक मात्रा में ऑक्सीजन जो है वह वायुमंडल में चला जाता है। इसके बाद जो है वह देखिए कि बरगद के पेड़ की ये भी जो है वह चौड़ाई जो है वह जो बता रहा है कि यह कितनी बड़ी मात्रा में जल का जो है वह नीचे जो है वह ग्राउंड वाटर को रिचार्ज कर रहा होगा। इसके अलावा इसकी जड़ें केवल जो है वह मुख्य स्टेम जो होती हैं वहीं या मुख्य तना होता है वहीं तक नहीं होती है, बल्कि उसकी शाखाओं से भी जड़ें जो है वह फैली होती हैं और वो शाखाओं की जड़ें जो है वह सीधे ग्राउंड में जो है वह सॉइल के अंदर उसकी पोरोसिटी जो है वह को बढ़ा रही होती है। इससे इन जो है वह जड़ों के माध्यम से भी, इन लताओं जिनको कह सकते हैं, इन जड़ों के माध्यम से भी दरअसल जो है वह ग्राउंड वाटर रिचार्ज हो रहा होता है। अब देखिए बरगद के पेड़ का केवल जो है वो पर्यावरणीय या धार्मिक महत्व ही नहीं है, बल्कि इसका चिकित्सीय महत्व भी है। यानी इसका मेडिसिन के साइंस में, मेडिसिन साइंस में, मेडिकल साइंस में भी कुछ जो है वो खास महत्व देखा जाता है। तो सबसे पहले ये कि बरगद का पेड़ प्रतिरोधक क्षमता, इम्यूनिटी सिस्टम को जो है वह स्ट्रांग करता है। इसके अलावा बरगद का पेड़ जो है वह बवासीर का इलाज जो है वह करता है। इसके अलावा बरगद का पेड़ जो है वह से ही जो है वह डायबिटीज़ का भी इलाज होता है, डिप्रेशन को दूर करने में जो है वह मदद मिलती है। इसके अलावा इसका डायरिया में जो है वह लाभ मिलता है, दांत और मसूड़ों में जो है वह लाभ मिलता है। इसके अलावा जोड़ों के दर्द में मददगार होता है और इसके छाल से सर्पदंश में भी जो है, जहाँ सर्पदंश हुआ है, ग्रामीण क्षेत्रों में सर्पदंश एक जो है वह आम जो है वह घटना है, तो सर्पदंश अगर जो है यानी स्नेक बाइट हो जाते हैं तो बरगद के पेड़ की छाल से भी जो है वह इलाज होता है। तो इस प्रकार हम लोग देखते हैं कि बरगद के पेड़ का महत्व जो है वह पर्यावरणीय महत्व है, धार्मिक महत्व है और साथ साथ जो है वह चिकित्सीय महत्व भी है। यही वजह है कि भारतीय सनातनी परंपरा में बरगद का पेड़ जो है वह काफ़ी महत्ता रखता है। तो इस श्रृंखला में हम लोग यहीं तक, फिर जो है वह हम लोग मिलेंगे किसी नवीन श्रृंखला में। तब तक के लिए मैं anil keshri आप सबका धन्यवाद करता हूँ। जय हिंद।